Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी questions physical education competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT में पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। एंड दोस्तों, ये सीरीज नंबर 88 है। एंड handball एंड judo से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को इस वीडियो में रखा गया है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे handball से आए हुए प्रश्नों की। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है कि पेनाल्टी थ्रो शब्द किस खेल से संबंधित है? तो पेनाल्टी थ्रो शब्द किससे संबंधित है? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, handball एवं water polo. Penalty throw handball and water polo दोनों में प्रयोग किया जाता है। ध्यान देने वाली बात यह है दोस्तों कि penalty throw, penalty kick, penalty stroke तीन शब्द हैं, जिसमें से पेनाल्टी किक Football में प्रयोग किया जाता है, जहां भी किक शब्द आए Football का शब्दावली है। एंड पेनाल्टी किक Football हो गया, पेनाल्टी स्ट्रोक शब्द प्रयोग होता है Hockey में। एंड पेनाल्टी थ्रो handball एवं वाटर पोलो, इन तीनों में डिफरेंस आप कर लीजिए, ठीक है। Penalty kick football, penalty stroke hockey, penalty throw handball and water polo, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, handball के खेल में एक वक्त में कोर्ट में गोलकीपर सहित एक टीम में कितने खिलाड़ी मौजूद रहते हैं? तो दोस्तों एक टीम में खेलने वाले खिलाड़ियों की संख्या handball में 7 होती है, गोलकीपर सहित एक, एक गोलकीपर होता है और 6 फील्ड खिलाड़ी होते हैं, यानी कि गोलकीपर सहित एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं खेलने वाले? 7। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जैसे कि दोस्तों handball में खिलाड़ियों की कुल संख्या 14 होती है, जिसमें से 6 कोर्ट में खिलाड़ी होता है, एक गोलकीपर यानी 7 एंड एक 7 सब्स्टिट्यूट यानी स्थानापन्न खिलाड़ी होते हैं। इस खेल में एक वक्त, एक वक्त में कोर्ट में गोलकीपर सहित, गोलकीपर सहित एक टीम में 7 खिलाड़ी होते हैं। एंड जो handball का मैदान होता है, फील्ड होता है, वह चालीस गुणे बीस फी-, बीस मीटर का होता है, ठीक है। एंड इसकी जो गोल पोस्ट होती है उसकी ऊंचाई जो है 2 मीटर होता है एंड गोल पोस्ट की चौड़ाई 3 मीटर होता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
एंड दोस्तों इसमें handball के बॉल का जो भार होता है पुरुषों के लिए 425 से 475 ग्राम एंड महिलाओं के लिए 325 से 400 ग्राम। ठीक है, कहीं कहीं 325 से 375 ग्राम भी होता है। तो 325 से 375 ग्राम महिलाओं के लिए बॉल का भार होता है। एंड बॉल का व्यास जो है पुरुषों के लिए अंठावन से 60 सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए चौवन से छप्पन सेंटीमीटर होता है। और handball में खेल की अवधि जो होती है वो 60 मिनट होती है, यानी कि 30-30 सेकेंड के दो पारी और दोनों पारियों के बीच में 10 मिनट का रेस्ट होता है। ठीक है, मध्यांतर होता है। महिलाओं के लिए 25-25 मिनट के दो हाफ यानी 50 मिनट का एंड बीच में 10 मिनट का रेस्ट होता है। ठीक है, एंड दोस्तों इसमें निर्णायक होते हैं दो रेफरी, एक स्कोरर, एक टाइम कीपर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, handball टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो कुल चौदह खिलाड़ी होते हैं। कितने होते हैं? कुल चौदह खिलाड़ी होते हैं। ठीक है, सात खेलने वाले, सात एक पारी में होते हैं खेलने वाले एंड सात स्थानापन्न। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, handball खेल क्षेत्र की माप क्या होती है? तो क्या माप होती है? चालीस गुणे बीस metre, option number D correct होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का सही मेल करें। Basketball किससे रिलेटेड है दोस्तों? Basketball की फील्ड की माप कितना होता है? अट्ठाईस गुणे पंद्रह, एक का सी हो जाएगा। एंड दूसरा है handball, handball की माप कितना होता है? चालीस गुणे बीस मीटर, दूसरा का ए हो जाएगा। एंड तीसरा है खो खो, खो खो का कितना होता है दोस्तों? उनतीस गुणे सोलह मीटर, उस समय के अकॉर्डिंग दिया हुआ है, नए रूल के हिसाब से सत्ताईस गुणे सोलह मीटर हो गया है खो खो का। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महिलाओं के लिए handball का अधिकतम वजन क्या है? तो दोस्तों इसमें हो जाएगा 400 gram, option number B correct होगा। बट दोस्तों अधिकतम वजन महिलाओं के लिए होता है 375 ग्राम, यहाँ पे 375 ग्राम नहीं दिया है तो इस ऑप्शन में 400 ग्राम सही होगा। एंड परिधि होता है बॉल का महिलाओं के लिए छप्पन सेंटीमीटर एंड पुरुषों के लिए साठ सेंटीमीटर। ठीक है, एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब बात करते हैं दोस्तों judo से पूछे गए प्रश्नों की। ठीक है, judo से पूछे गए प्रश्नों की। क्वेश्चन है कि judo खेल में प्रतियोगिता एरिया कितना होता है?
तो दोस्तों judo खेल में प्रतियोगिता ये एरिया कितना होता है? चौदह गुणे चौदह मीटर। चौदह गुणे चौदह metre option number B correct होगा। जैसे कि दोस्तों हमेशा मिनिमम वाला देखा जाता है, न्यूनतम वाला। जैसे कि judo के मैदान के वर्गाकार प्लेटफॉर्म का आकार कम से कम आठ गुणे आठ मीटर होता है, अधिकतम दस गुणे दस मीटर। अधिकतम और कम से कम पूछे तो इस तरह देंगे। एंड प्लेटफॉर्म को ढकने वाले मैट की टुकड़ों की संख्या पचास होती है। एंड कुल क्षेत्रों की, यहाँ पे कुल क्षेत्र पूछा है, कुल क्षेत्र कम से कम होता है, प्रतियोगिता एरिया जो होती है वो कम से कम चौदह गुणे चौदह मीटर होता है एंड अधिक से अधिक होता है सोलह गुणे सोलह मीटर। तो यहाँ पे क्या दिया है कि judo खेल के प्रतियोगिता एरिया कितना होता है, तो यहाँ पे न्यूनतम हम मान लेंगे चौदह गुणे चौदह मीटर, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। बट अधिकतम कितना होता है सोलह गुणे सोलह मीटर। अधिकतम और न्यूनतम पूछेगा तो आप इस तरह से देंगे, ठीक है दोस्तों। एंड महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में भारतीय judo संघ की स्थापना हुई। भारतीय judo संघ की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में, ठीक है, judo फेडरेशन ऑफ इंडिया की। एंड उन्नीस सौ छियासठ में प्रथम judo राष्ट्रीय प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। पैंसठ में भारतीय judo संघ की स्थापना हुई और उन्नीस सौ छियासठ में प्रथम judo राष्ट्रीय प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। एंड उन्नीस सौ छियासी के एशियन खेलों में भारतीय judo टीम ने भाग लिया, ठीक है, किसमें? उन्नीस सौ छियासी के एशियन खेलों में भारतीय judo टीम ने भाग लिया। एंड दोस्तों judo खेल के मैदान को क्या बोला जाता है? शियाइजो बोला जाता है, ठीक है। और judo खेल का मैदान कैसा होता है, आकार कैसा होता है? वर्गाकार होता है, ठीक है। तो judo के खेल के मैदान को शियाइजो बोला जाता है। judo के हाल को डोजो बोला जाता है। judo के जो पोशाक पहनते हैं खिलाड़ी, उस पोशाक को जुडोगी बोला जाता है। और judo में खेल शुरू करने को हाजिमे बोला जाता है। judo में judo के जो मैट होता है उसको तमामी कहते हैं और judo के खिलाड़ी को जुडोकाज बोलते हैं। एंड दोस्तों जो इसमें मैट होता है, मैट के टुकड़ों का जो आकार होता है एक गुणे दो मीटर होता है। अधिकारियों की इसमें संख्या एक रेफरी दो जज होता है। एंड दोस्तों प्रतियोगी खिलाड़ियों के खड़े होने की एक दूसरे से दूरी होती है चार मीटर, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। एंड दोस्तों judo खेल के अंदर रेफरी जो है खेल रोकने के लिए किस शब्द का प्रयोग करता है? माते शब्द का, ठीक है, माते शब्द का प्रयोग करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि judo के खेल में सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट है। तो दोस्तों इसमें सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट होता है ippon. Option number B correct है। जैसे कि दोस्तों इप्पोन का इसमें अंक है दस एंड यूको का अंक पांच एंड वजारी का अंक सात और कोका का अंक आठ। स्कोरिंग के लिए इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, जैसे इप्पोन, यूको, वजारी, कोका आदि। एंड दोस्तों जो इसमें पेनाल्टी दिया जाता है, पेनाल्टी देने को, पेनाल्टी को इस खेल में judo में सीधो शब्द का प्रयोग करते हैं। मतलब यदि किसी खिलाड़ी को तीन पेनाल्टी यानी कि तीन सीधो मिलती है तो उसे उसी समय फाइट छोड़नी पड़ती है। और judo में फाइट छोड़ने को हंसे कुमाके बोला जाता है। और judo में एक फाइट का समय पांच मिनट का होता है, ठीक है। अगर पांच मिनट में फाइट का कोई निर्णय नहीं निकलता तो दोनों खिलाड़ी को दो मिनट का गोल्डन स्कोर मिलता है। जो पहला स्कोर मारेगा वही विजयी होगा, ठीक है। यदि गोल्डन स्कोर में भी दोनों खिलाड़ी कोई भी पॉइंट नहीं लेता तो उस फाइट का निर्णय हंते से होता है। हंते के अंदर दो झंडियों का प्रयोग होता है, सफेद और नीली। तो दोस्तों ये था handball एंड judo से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आया होगा, आपके लिए हेल्पफुल होगा। वीडियो कैसा लगा आपको मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आपके पास पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।